जो गरीब लोग हैं, किसान हैं, मर्दूर हैं, छोटे दुकानदार हैं, स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वाले लोग हैं, टूरिजम इंडिस्ट्री में जो काम करते हैं, फोकस इन लोगर पे होना चाहिए और सरकार उनके लिए काम करने चाहिए। मैं आप सब को बदा ही देना चाहता हूँ, कि आप हिमाचर प्रदेश में अब सरकार बनाएंगे, अब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आई हैं, जो गरीब लोग हैं, कमधोर लोग हैं, किसान हैं, मख़ूर हैं, छोटे दुकानदार हैं, स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वाले लोग हैं, टूरिजम इंडिस्ट्री में जो काम करते हैं, कोकस इन लोगा पर होना चाहिए, और सरकार उनके लिए काम करने चाहिए, दूसरी बात, हमें अपने कार्यकर्ता को नहीं भूलता, कार्यकर्ता हमें चुनाव जिताता है, तो सरकार में कार्यकर्ता की अवा कि हमाचल कोई भी व्यक्ति आके चीफ मिलिस्टर से मंत्रियों से एमेले से संगचन के लोगों से खुल के बात कर से कि मैं आपको मेसिज देना चाहता था हिमाचल की जनता को मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आपने कॉंगेस पाटी को जिताया और सॉलिटी आपने पूरा इसके द्वारा देश का लोगतंतर मुझमूत होगा और जो नफ्रत की एक जो कुशिश की जा रही है उसको जो अकम दोकिया जाएगा शैंडिल जी गाए आपकी ब्रिष्टिकौन से क्या करना चाहिए सरकार को जो हमारे गाजभी प्रदसिंग के बहुत अच्छे प्रोज जैसे हमने कहा है इनार मैनिफेस्टो कि भई हम बिना ब्याज के अधिन देंगे इसी प्रकार से सब विलेज सूरिजम तक ग्रामीर विकास तक जोड के एको हम प्रियाटों को आगे लाएं ताकि हमारी बेरोजगारी दूर हो और बच्चों को काम मिले आपका नयवाद भी अधिन शक्ता 25-25 किलोमेटर आप चल रहे हैं और च्छती सो किलोमेटर ऐसा वही नेता हिंदुस्तान की राजनिती में लिए जो च्छती सो किलोमेटर चलेगा लेकिन सर्थ आपकी घ्रता और आपकी इच्छा शक्ति की कि हम सब लोग गाहल है सब देश के लिए देश के अधिक बताकी लिए आपने जो तरे क्या उसमें से जो करने के लिए भारत जोड़े व्यात्रा में सारे सबस्क्राइब करेंगे था इसे अधियो कर दो कर दो कर दो झाल झाल